हाई गाईज वेलकम बैक टो चैनल लेटिल तिंग्स मैं हुदिपाल और आज हम एक हेल्दी ब्रेइफ़स्ट की रेसिपी लेके आया है आपके लिए और वह भी एकदम जटपट और हमें बहुत देर तक फूल रखने वाली तो आज हम बनाने वाले हैं कैरट ओट स्मोधी त अगर इससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब नीक है तो प्लीज कर दीजे और प्लाइकल में दबा दीजे ताकि हमारे नीव अपडेट्स आपको मिलते रहें चली देखते हैं इंग्रीडेट्स तो यहां पर हमने लिया है गाजर को हमने बारी कट कर लिया है एक चमच हनी, दो चमच रोस्टेड मूमफली और एक कप ओट्स तो सबसे पहले हमें ओट्स को भीगो लेना है अगर आप रोस्ट करना चाहते हो ओट्स को तो आप रोस्ट भी कर सकते हो हमें हमने ओट्स को पकाया नहीं है इसलिए हम इसे 15 मिनिट के लिए पानी में भीगो के रख देंगे ताकि जो ओट्स से कच्चा पने वो निकल जाए तो यह हमारे ओट्स अब देख सकते हो थोड़े से फूल गए है तो अब हमने यहां पर ग्राइंडिंग जार लिया है इसमें हम गाजर डालेंगे दो चम्मज और दो चम्मज ओरंज डालेंगे एक चम्मज मूमफली अब इसे पहले हम ग्राइंड कर लेंगे तो हमने इसे ग्राइंड कर लिया है तो जो अगाजर है वो अच्छे से ग्राइंड हो गया है इसमें अब हम डालेंगे पाच चम्मज ओर्ट्स आपको जितना कॉंटिटी बनाना है आप उतना ओर्ट्स डाल सकते हो आपकी कॉंटिटी के हिसाब से तो हमने यहां पर पाच चम्मच शहर डालेंगे या हनी डालेंगे अब इसे इन सब को हमें अच्छे से क्राइंड कर लेना है वापस एक बार ताकि जो सब मिक्चर है वो अच्छे से मिक्स हो जाए तो यह हमारा स्मूथी रेडी हो गया है अगर आपको यह बहुत ही थिक लग रहा हो तो आप इसमें पानी एड़ कर सकते हो तो हमें यह थिक लग रहा है इसलिए हम इसमें थोड़ा सा पानी एड़ कर लेंगे अब इसे अच्छे से मिला लेंगे और इसे सब करेंगे तो यह हमारी जटपट बनने वाली ब्रेकफस्ट स्मूधी रेडी है सब करने के लिए उपर से हम गानिश करेंगे थोड़े से चिया सीट्स के साथ और क्रश्ट पीनट्स के साथ आपको हमारी आज की रेसिपी पसंदा ही तो प्लीज लाइक कर देना और कॉमेट करके हमें ज़रू बताना कि आपको कैसे है और हाँ आपके फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करना ना भूलिए थैंक यो फोचिंग आप वीडियो फिर मिलते हैं नेक्स रेसिपी के साथ त आपको